अंजीर यौन शक्ति वर्दक है अंजीर खाने के बहुत फाइदे है अंजीर रिख डाइफ रूट है और हमारे घर मेरी मील जाता है अलग अलग फार्म मेरम खाते रहते हैं अन्जीर क्यों खाना चाहिए और उसको यहनशक्ति उससे कैसी बढ़ दिले को रहती हो निनमे अलग अलग एक्विया दो आई इसने नारे थाम है। मिटल इस में अंजीर का उपर्योग योन शक्ति वर्धक करके बहुत ज्यादा किया जाता है मुँद्र अंजीर में विटामिन एयर्व विटामिन वीटामिन वी आश्म आख्मिस थे केरा नियोजीम कैल्सिम आयनि पोटेशियम मेगनेशियम जिनक यह सब किकश्तों हैं उसके साथ तो फाइबर बहुत अच्छी मात्रा में रहता है जिससे पेट साफ होने में मदद होती हैं अंजीर में एंटी-ओक्सिदन प्रापरिटी है अंटी-ओक्सिदन और एंटी-इंफ्लमेंटर प्रापरिटी है जिसके वाज़ासे जो हमारे बॉडि में फ्री रेडिकल्स पैदा को है चरक संगिता में आईरवेदा में अंजीर को बहुत महत्वदिया हुआ है और उन्हें भी बोलाएं कि यह उनशक्ति वर्धक अंजीर है फिर अंजीर सेक्स की इच्छा बढ़ाता है ज्यादा स्टैमिना ज्यादा समय तक स्टैमिना ठीकना जी इसलिए अंजीर के फाइ शर्दा आने में बहुत फाइदे मन है और यह जब अंजीर की इत्ते गुणयकारी है अज्वी कि उसका इस्तिमाल कैसे करना वह आपको जानना बहुत जरूरी है कि दो से चार अंजीर आपने पानी में भीगोकर रखना है रात को सुबह पानी पी लेना है पानी फिकने का नहीं है पानी पी लेने का है और जो चार अंजीर है वो एक बरतन में डालके गैस पर बरतन तक के उसको अच्छा गरम करना है दूद को बहुत अच्छा गरम करके उसको अच्छा अंजीर को पकाने का है दूद में अच्छा पकने के जो पेस्ट अंजीर की जो चानने के बाद में बचती उसको चबा कर खाने का है अब यह आप रोज यह करते हैं डेली रोज सुबह उड़के तो एक तो क्या है कि आपका यह उन शक्ति में बहुत फैदा हो जाएंगा स्टैमिन आपका टिके का जल्दी निकलेगा नहीं मतलब शुगर कम करने में अंजीर फैदे मन है फैबर ज्यादा होने से पेट साफ होने में और पचन पचन अच्छा करने के लिए अंजीर बहुत फैदे मन है तो अंजीर अपने रोज लेना चाहिए और अंजीर लेने से आपका डिफिनिटली यह उन शक्ति बढ़ेगा औ और आपको जल्दी निकल जाना और यह उन शक्ति मतलब इरेक्टाइल जो डिसफंक्शन होता है इरेक्शन में जो प्राबलेम होता है उसमें फैदे मन हो सकता है तो जरू कीजिएगा अंजीर जब आप एक से देड़ महना रोज इस तरह का सेवन करते है तो आपको डिफि करते हैं जुट जब एक से देवन होता है झाल झाल